हेलो फ्रेंज, वेलकम टो SSC Maker दोस्तों आज किस वीडियो में हम जन्रल अवैनेस के इंपॉर्टन टॉप 20 MC क्यूट डिटेल में डिस्कस करेंगे यह जन्रल अवैनेस की सीरीज का पार्ट 15 है जो कि आपके आने वाले Railway NTPC, Group D, SSC, CGL, CHSL, MTS Bank और All Exams के लिए helpful है यह questions हर competitive exams में बार-बार पुछे जाते हैं और बार-बार repeat होते हैं सारे questions important एसलिए वीडियों तक जरूर देखेगा और सभी questions से related as to fact बुजानेंगे तो चलिए start करते हैं हमारा first question उससे पहले दोस्तो आज का thought जालनेते हैं आज का thought है tough times never last but tough people do ओके तो दोस्तो हमारा question है महिलाओ को ओलंपिक खेलों में भागिदारी का अधिकार किस वर्ष मिला बताए दोस्तो कब मिला था तो वे मिला था 1900 में ओके ये जो था दोस्तो महिलाओं ने साल 1900 के पैरिस ओलंपिक में हिस्सा लिया था ये पहले आधुनिक ओलंपिक के चार साल बाद आयोजित हुए थे ठीक है याद रखेगा और ये जो था ओलंपिक खेल ओलंपिक खेल वर्थमान की प्रतियोगिताओं में अग्रणी खेल प्रतियोगिता है जिसमें क्या होता है हजारों एथलेट कई प्रकार के खेलों में भाग लेते हैं और उलम्पिक की शीत कालीन अवं गृष्म कालीन पृतियोगिताओं में दोसों से जादा देश प्रति बहागी के रूप में शामिल होते हैं। इसके लावब क्या है जो ओलम्पिक है ओलम्पिक खेल में प्रतिक चार वर्ष के बाद जो है चार वर्ष के अंतराल से आयोजित किये जाते हैं और ओलम्पिक खेलों का आयोजन अंतरास्टे ओलम्पिक समीती करती हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन केशन है दोस्तो अशोक की लीपी को पहली बार पढ़ने में कौन सफल हुआ बताईए कौन था वह है तो दोस्तो वैते जेम्स प्रिंसिप ओके यह जो थे दोस्तो अशोक यह कौन थे बताईए तो दोस्तो यह महान समराठ था और यह जो थ इससे रेटी रेकर केशन पूछा जाता है कलिंगी उद से ठीक है कलिंगी उद में जो हुआ था व्यापक नसरहार के बाद अशोक जो है विचलित हो गए थे जिसके परिणाम सरुप उसने क्या किया था बहुत धर्म सुईकार कर लिया था और इन्होंने दोस्तों कई निर क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन क्रिशन है निमन में से किस एक का संबन महीला बैडमिंटन खेल से है बताइए दोस्तों कौन सा कप है वह है तो दोस्तों वह है उबेर कप ओके ये जो है इसे कभी-कभी महीलाओं की विश्व टीम प्रतियोगिता भी क के लावा जो इसका पहली बार आयोजन हुआ था वह कब हुआ था तो दोस्तों वह हुआ था उन्निस सो चपन से लेकर उन्निस सो सतावन में ठीक है तीन वर्षों के अंतराल पर किया गया था याद रखेगा दोस्तों इंपॉर्टन कुशन है और यह कुशन बार बार पू रास्टे विकास परिशत की स्थापना कौन से वर्ष हुई बताए दोस्तों कब हुई थी तो व्य हुई थी उन्निस सो बावन में ओके यह जो है रास्टे विकास परिशत का गठन था छे अगस्त उन्निस सो बावन को गया था और योजना के निर्मान में राज्यों की भा हमारा नेक्स फेशन है त्रित्य कोईले को और किस नाम से जाना जाता है बताए दोस्तो तो उसे कहा जाता है भूरा कोईला ओके याद रखेगा नेक्स पेशन पर चलता है हमारा next important question है अर्वी शब्द खरीफ का अर्थ क्या है बताए दोस्तों क्या मतलब होता है तो व्य होता है पतज़ड ओके ये जो है खरीफ की फसल अक्टूबर में पतज़ड के मोसम में तयार होती है इसलिए इस नामसे से बुलाया जाता है ठीक है याद रखेगा next question पर चलते है हमारा next important question है प्रसिद चेरा बंदर का मुझरी नेमन में से किस राज्य में इस्तीत है बताए दोस्तों कहां पर इस्तीत है तो व्य है केरल में ओके दोस्तों यहाँ पर केरल की बात हो रही है तो कुछ important point जा लेते है इसका गठन कब हुआ था बताए इस राज्य का तो व्य हुआ था 1st November 1956 को ठीक है और यहाँ के CM को ने बताए दोस्तों तो व्य है पिनराई विजियन ठीक है गवर्नर है यहाँ के आरीफ मुहम्मद खान ठीक है याद रखेगा सारे important points next question पर चलते है हमारा next important question है दोस्तों मौरको का यात्री इबन बतूता किसके साशन काल में भारत आया बताए किसके साशन काल में आया था तो दोस्तों वैता मुहम्मद बिन तुगलक ओके यह जो था दोस्तों इबन बतूता यह अरब यात्री था विद्वान तथा लेखक है यह इसके अलावा और यह मुसल्मान थे मुसल्मान यात्रियों में सबसे महान था इबन बतूता द्वारा अरभी भाषा में लिखा गया है उनका यात्रा वृतांत यह भी question पूछा जाता है क्या कहते हैं जिसे किताब उल रिहला ठीक है और यह जो थे मुहमद बिन तुगलक यह कौन थे दोस्तों तो यह दिल्ली संतनत में तुगलक वंच का साशक था और इस से related equation पूछा जाता है important question कि जो दिल्ली से देवगिरी यानि दोलताबाद किसने स्थानतरित कीती अपनी राजधानी तो वैत दोस्तों मुहमद बिन तुगलक उन्होंने कब किया था यह 1327 इस्वी में ठीक है इन्होंने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी यानि दोलताबाद स्थानांतरित कीती याद रखेगा दोस्तों important question है और दोस्तों ये वीडियो शेर जरूर कीजिएगा आप सभी जानते है sharing is the best way of learning तो चलिए next question पर चलते हैं हमारा next important question है crouch start की प्रतिस परदा से संबंदित है तो बताए दोस्तों कौन सा खेल से संबंदित है ये किस से related है तो वे है sprint ओके याद रखेगा next question पर चलते हैं हमारा next important question है Melbourne Cricket Club याने MCC का मुख्याले कहां इस्तित है बताए दोस्तों तो वे है लंडन में ओके इसकी स्थापना कब हुई थी बताए दोस्तों MCC की तो वे हुई थी 1787 में ठीक है और ये जो है लंडन NW के सेंट जॉनस वुड में ladies cricket ground में स्थित है MCC और ये जो है पहले इंगलेंड और Wales तथा पूरी दुनिया में cricket का नियंदरवन करने वाली इकाई है ये भी important point याद रखेगा next question पर चलते है हमारा next important question है एक वर्ष में बजट सत्र की अवदी कितनी होती है मताईए दोस्तों तो व्य होती है फरवरी से माई ओके ये जो है दोस्तों बजट ठीक है भारतिय समविधान के अनुछेद 112 में भारत के केंद्रिय बजट को वार्षिक वित्य विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है जो किसी भारतिय गणराज्य का वार्षिक बजट होता है जिसे प्रतेक वर्ष फरवरी के पहले कारे दिवस को भारत के वित्मंत्री द्वारा संसत में पेस किया जाता है और दोस्तों जो हमारा वित्वर्ष होता है यानि financial year वो कब होता है कब से कब तक होता है बताईए तो दोस्तों व्य होता है 1st April से लेकर 31 मार्स तक ठीक है यह भी आपको पता होना चाहिए इंपॉर्डेंट है नेक्स्ट केशिन पर चलते हैं दोस्तों हमारा next important question है जेद अवेस्ता किस धर्म से संबंदित गरंथ है पवित्र गरंथ बताईए दोस्तों तो वै है पार्सी से ओके यह जो है इस भाशा के माध्यम से इसका आश्रे लेकर जर्दुरुस्त धर्म यानि पारसिरान का मूल धर्म का विशा साहिते निर्मित हुआ था औ दोस्तों अवेस्ता कहते हैं अवेस्ता या जेंद अवेस्ता नाम से भी धार्मिक भाशा और धर्म गरंतों का बोध होता है ठीक है इसी नाम से पता चलता है क्या है यह तो याद रखेगा दोस्तों नेक्स कृशन पर चलते हैं हमारा next important question है निम्न में से कौन सा बंदरगा कच्च की खाड़ी के मुहाने परिस्तित हैं बताइए दोस्तों कौन सा है वे है तो दोस्तों वे है कांडला ओके यह जो है कच्च की खाड़ी गुजरात राज्ये के उत्तर पश्यम शेत्र में कच्च जिला और जामनगर जिले के मद्दे स्तित हैं और यह जो है इस खाड अरब सागर का येक हिस्सा है, ठिक है, इसके अलावा ये जो है, समंदुर कच्की खाड़ी और खंबात की खाड़ी से मिल कर बनाुआ है, ठिक है? ये पूचा गया है न दोस्तों यह पर कि कच्की खाड़ी के मुहाने पर कौन सा बंदरगा इस्थित हैं तो दोस्तों फर्स्ट है कांडला सेकेंड है मुंद्रा और नेक्स्ट है मांडवी ठीक हैं याद रखेगा तीनों नेक्स्ट केशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन केशन है सूरे की आंख से दिखाई पढ़ने वाले परत क्या कहलाती है बताइए दोस्तों क्या कहा जाता उसे तो वै कहलाती है प्रकाश मंडल ओके याद रखेगा दोस्तों और दोस्तों ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो और क्यूशन के दोस्तों नेक्स क्योशन पर चलते हैं हमारा नेक्स क्योशन है दक्षिन अमरीका का कौन सा देश चारो और से धरती से घिरा हुआ है बताइए दोस्तों कौन सा है वह है तो वै है परैगवे ओके यह जो है दक्षिन अमेरिका उत्तर अमेरिका के दक्षिन पूर्मेस्तित पश्यमी गोलार्द का एक महादिवीप है, याद रखेगा दोस्तों, नेक्स क्योशन पर चलते हैं, हमारा नेक्स क्योशन है, अनिश्चित कालीन, इस्थगन के संदर में शाइन डाई शब्द का क्या अर्थ होता है, बताईए दोस्तों क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब ह होता है अनिश्चित काल के लिए ठीक है अनिश्चित काल के लिए याद रखिएगा नास केशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन केशन है दोस्तों भूमद्य रेखा निमलिकित में से किस देश से होकर गुजरती है बताइए तो दोस्तों वैं है माल्दुवीव ओके यह जो है भूमद्य रेखा दक्षिणी अमरीका के तीन देशों एक्वाडोर, कॉलंबिया और ब्राजिल से गुजरती है इसके अलावा यह जो रेखा है अफ्रीका माधीब के साथ देशों साउटों में और प्रिंसिपे जो कि अटलांटिक महसागर में इस्तिद्व ओकर गुजरती है याद रखेगा important question है next question पर चलते हैं दोस्तो हमारा next question है IAE का विस्तरित रूप क्या है बताईए IAEA का तो दोस्तो where है the international atomic energy agency okay full form दोस्तो आपको सभी पता होनी चाहिए क्योंकि एक नाए question ज़रूर पूछा जाता है इसलिए सारी full form नोट कर लीजिएगा next question पर चलते है हमारा next important question है दोस्तो capital and growth पुस्तक के लेखा कौन है बताईए किस ने लिखिया यह है तो दोस्तो where है John Hicks यह जो है Sir John Hicks एक बृतानी अर्थ शास्तरी थे और यह जो book publish हुई थी दोस्तो कब हुई थी बताईए कौन से यहर में हुई थी तो where हुई थी 1965 में ठीक है और दोस्तो 1972 में जो John Hicks है उन्हें Nobel Memorial Prize मिला था किस में Economic Science में याद रखिएगा next question पर चलते हैं दोस्तो हमारा last question है दोस्तो रास्टे बाली का दिवस कब मनाया जाता है बताईए तो दोस्तो वे मनाया जाता है 24 जन्वरी को ओके यह जो है रास्टे बाली का दिवस 24 जन्वरी को मनाया जाता है क्यों? क्योंकि 24 जन्वरी के दिन इंद्रा गांधी को नारिष शक्ति के रूप में याद किया है ठीक है याद किया जाता है और इस दिन जो था दोस्तो इंदरा गांदी पहली बार प्रदान मंत्री की कुर्सी पर बैठी थी इसलिए इस दिन को रास्टे बालिका दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया गया था याद रखेगा दोस्तो 15 जनवरी यहाँ पर mistake हो गया दोस्तो 15 जनवरी को कौन सा डे बनाते है बताईए दोस्तो तो वै मनाया जाता है थल सेना दिवस ठीक है दोस्तो यह भी आपको पता होना चाहिए याद रखेगा important question है days or dates से related भी question जरूर पूछा जाता है इसलिए आपक यह वीडियो आपको पसंद आया है यह वीडियो कैसा लगा comment box में जरूर बताईएगा पसंद आया तो अपने study related group में शेयर जरूर करें और एससी maker को like subscribe and share करना बिल्कुल न बुलें आज के लिए बस इतना ही thank you so much दोस्तो